हेलो दोस्तों, welcome to Unacademy. और IISc इस बार जो gate 2024 का स्टैटिस्टिक्स है, पूरा इंफॉर्मेशन जो है 31 मई को रिलीज किया है। वो जो इंफॉर्मेशन है अब मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। उसमें बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन दिया है। जैसे आपको किसी कॉलेज में अप्लाई करना है तो आप देख सकते होंगे आपकी रिजर्वेशन की कैटेगरी में कितने स्टूडेंट्स क्वालिफाई हुआ है, और इसके अलावा जनरल सारे कैटेगरी का पूरा स्टैटिस्टिक्स दिया है और पूरा gate सारे ब्रांचेस की सारे पेपर्स की इंफॉर्मेशन बिल्कुल क्लियरली हमको प्रोवाइड किया है। Let's see, यहाँ पर IISc main website के अंदर आप थोड़ा नीचे गया तो इंपॉर्टेंट डेट्स के अंदर, इंपॉर्टेंट डेट्स के बगल में आपको यहाँ 31 मई 2024 में ये statistical and performance report available. अगर यहाँ क्लिक किया है एक PDF open होगा और इस PDF के अंदर पूरा इंफॉर्मेशन दिया है। तो you can see और टोटल 47 पेजेस का इंफॉर्मेशन दिया है। और फर्स्ट पेज जो है तो सिर्फ नाम है और एड्रेस है, और जो IITs including total 7 IITs and 1 IISc, right, पूरा लिस्ट दिया है यहाँ पर। और जो सेकंड पेज में आपको दिखेगा सारी जो इम्पोर्टेंट टर्मिनोलॉजीज है, जैसे अब्रिवेशन है, डिस्क्रिप्शन है। इस अब्रिवेशन के अंदर आपको जो जो वर्ड्स यूज किया है उस वर्ड का मीनिंग दिया है। जैसे रजिस्टर्ड एक वर्ड यूज किया है, इसका मतलब नंबर ऑफ कैंडिडेट्स रजिस्टर्ड। ऐसे अपीयर्ड है, इसका वर्ड का मीनिंग क्या होता है, number of candidates appeared in the examination. और क्वालिफाइड तो number of candidates qualified in the examination. Appeared percentage, so ये है कैसे कैलकुलेट किया है, appeared by registered divide by registered multiply with 100। तो और क्वालिफाइड भी qualified and divide with appeared multiply with 100। तो जनरल को GN use किया है और अदर बैकवर्ड क्लास को OBC and OBC NCL भी है, SC ST and PWD। ये है सारी अब्रिवेशन जो इस PDF में यूज किया है। और ये सेकंड पेज हो गया। और थर्ड पेज के अंदर दिया है कितने पेपर्स इस बार कंडक्ट हुआ है, उसके accordingly codes. Aerospace engineering AE है, एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग AG है। जैसे ही आपको मेन ब्रांचेस जो दिखेगा, सिविल इंजीनियरिंग CE है और केमिकल CH, computer science की है CS, और डेटा साइंस एंड AI की है। ये नया पेपर है, DA इस बार इंक्लूड किया है। और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन का EC है, इलेक्ट्रिकल का E है। ऐसे आपको सारे जितने भी पेपर्स इस बार कंडक्ट हुआ है सारे उसकी कोड भी दिया हुआ है, राइट। तो आपको ये पूरा लिस्ट मिल जाएगी इसमें। और जो टोटल इन्फॉर्मेशन दिया है, जैसे 2024 पेपर में टोटल 100 मार्क्स है, उसके अंदर जनरल एप्टीट्यूड ऑफ 50 मार्क्स दिया है और rest of the paper 85 marks की होगा, ठीक है।
और ये थर्ड पेज हो गया। और फोर्थ पेज जो है तो आपको एक XC paper की कोड है ये है, और इसके अंदर 2 ऑप्शनल सेक्शंस है, और जैसे B C D E F G जो चूज किया है 2 ऑप्शनल सेक्शंस के अंदर, तो ये है, इसका कोड भी दिया है। ये कंपलसरी जो कोड है ये है, और ऑप्शंस B2 और H दिया हुआ XC paper के लिए। और XH paper के लिए ये जो अंदर सब कोड्स है तो B1 है वो कंपलसरी है, और C1 to 66 में एनी वन चूज करना होगा। तो इस टाइप की इंफॉर्मेशन दिया है, पूरा एक्सेल पे पूरा इंफॉर्मेशन XC XL सबका दिया है। और इसके अलावा और फोर्थ पेज हो गया। और मेन नेक्स्ट ये जो है इंपॉर्टेंट सेक्शन है, second section, paper wise and category wise qualifying and marks as well as score. तो आपको दिख जाएगा इसके अंदर, अगर मान लो ये मेन ये सारे पेपर्स का दिया है, तो इसमें अगर देखा है कंप्यूटर साइंस का, कंप्यूटर साइंस की जो पेपर कोड है CS है, और इसके अंदर 1,52,652 स्टूडेंट्स रजिस्टर्ड है, और उसमें से 1,23,967 अपीयर्ड है, राइट। हो सकता है कुछ लोग अपीयर एग्जाम सेंटर नहीं गया होगा लिखने के लिए, कुछ लोग पेपर में कुछ करेक्शंस में दिक्कत हो सकता है तो इसकी वजह से गया नहीं होगा। और कितने लोग क्वालिफाइड है इसके अंदर आप देख सकते होंगे, थोड़ा ऊपर, ठीक है, हाँ ये क्वालिफाइड में देख सकते हैं आप 21,949, 1,23,000 लगभग लिखे हैं, तो उसके अंदर 21,000 मतलब ऑलमोस्ट 1/6 कैंडिडेट्स और क्वालिफाइड। और उसमें आप देख सकते हैं 0.1% और टॉप 10 मान लो टॉप 10, तो टॉप 10 का मार्क्स आप देख लिया तो 78 मार्क्स लगभग है। तो मतलब टॉप 10 में अगर रहना चाहिए आपको 78 के ऊपर होना चाहिए। तो ये आपको दिखेगा मीन मार्क्स ऑफ टॉप 1 0.1% और टॉप 10, ओके। और लगभग 80 मान लो इस बार। तो एवरेज मार्क्स जो है तो यहाँ पर 14 मार्क्स 0.92 मिले, और स्टैंडर्ड डिविएशन जो है 12.69, और क्वालिफाइंग मार्क्स जो दिया है तो मार्क्स तो वैरी होता रहता। अब अगर इस बार देखा है क्वालिफाइंग स्कोर के अकॉर्डिंगली यहाँ पर कट ऑफ दिया है, तो जनरल सब के लिए क्वालिफाइंग जो स्कोर दिया है यहाँ पर 350, इसके अकॉर्डिंगली इनकी कट ऑफ मिला है। और ब्रांच स्पेशलाइजेशन के लिए CS के लिए जनरल आप देखा है तो आपको 27.6 मार्क्स के लिए कट ऑफ है, इस बार क्वालिफाइड कट ऑफ दिया है। और CS के लिए और OBC के लिए 24.8 और ST SC के लिए 18.4 और ये तो दिया है, ये स्कोर है जनरल के लिए 350 स्कोर कट ऑफ दिया है और 319 OBC EWS and 189 for SC ST PWD। तो इसलिए आप देख सकते हैं मार्क्स बिल्कुल अलग अलग है, बट ये जनरल के लिए सेम कट ऑफ दिख रहा है स्कोर में, और OBC EWS में थोड़ा वेरिएशन दिख रहा है आपको 300 ऊपर आसपास में, एंड SC ST। और देख सकते हैं आप कुछ पेपर्स में यार आप cut off qualifying cut off भी -55 क्यों कोई नहीं हो सकता उसके अंदर EY में, तो इसकी वजह से -55 भी दिया है, जो भी हो। और इसमें बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन क्या है, आप देख सकते होंगे कितने कंपटीशन है हर पेपर में। और अगर देखा है इसके अंदर यहाँ से यहाँ तक आप एरोस्पेस में लगभग 6,900 तक अप्लाई किया है और 5,000 तक अपीयर किया है एग्जाम में, और 1,000 लोग ऑलमोस्ट क्वालिफाई हुआ है। तो और उसमें से कितने सीट्स है और अकॉर्डिंगली आपको कहाँ मिलेगा, तो जनरल में कितने लोग हैं वो भी डेटा है। तो और आगे और इसमें EC है तो 78,000 अराउंड अप्लाई किया है और 63,000 अराउंड अपीयर किया है और 13,000 अराउंड क्वालिफाई हुआ है, और इसमें भी कट ऑफ सब कुछ दिया हुआ। तो ये इन्फॉर्मेशन आपकी पेपर जो भी हो तो आपके अकॉर्डिंग लिख रहे। सिविल में यहाँ भी दिया है, सिविल में 1,08,000 लोग अप्लाई किया है, 85,000 मतलब CS के बाद अगर जो भी पेपर है वो सबसे ज़्यादा अप्लाई किया मतलब सिविल के अंदर है, और जो अपीयरिंग भी उसी में ज़्यादा है CS के बाद। तो कंप्यूटर साइंस, सिविल और उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स, ये तीनों आपको बहुत ज़्यादा दिख रहा है, ठीक है। तो आप मान सकते हैं इस बार भी सिमिलर एप्लीकेशंस होंगे, CS और सिविल, इलेक्ट्रॉनिक्स, और उसके बाद इलेक्ट्रिकल भी है, तो वो भी ज़्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अप्लाई किया है। और यहाँ भी लिस्ट है, और उस लिस्ट में तो आपको दिखा है सिविल भी, और यहाँ पर देखो मैकेनिकल भी है, 83,000 मैकेनिकल लोग अप्लाई किया है, यहाँ पर 1 लाख, और यहाँ अपीयर किया है 85, यहाँ अपीयर किया है 65। तो आपको मेन ब्रांचेज जो है computer science, civil, mechanical, electrical, electronics, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो gate के लिए अप्लाई किया है। तो वैसे भी आपको कोई भी कॉलेज में देखा है तो ये 5 ब्रांचेस आपको एडमिशन दिखेगा। बीटेक में एडमिशन लेना है तो ये 5 ब्रांच मेन होता है, और एमटेक में भी, और एमटेक में स्पेशलाइजेशंस भी और है, तो you can also apply for them. Total number of students applied यहाँ पर कितने हैं, 82, मतलब 8,26,000 लोग अप्लाई किया है almost, and 6,53,000 exam appear किया है, और उसमें से 1,29,000 अराउंड लोग क्वालिफाई हुआ है सारे पेपर्स इंक्लूड करके।
और यहाँ एक और इंफॉर्मेशन दिया है हमको, paper wise, category wise and counts of registered, appeared and qualified candidates. तो कितने लोग रजिस्टर्ड है, कितने लोग अपीयर्ड है एंड कितने लोग क्वालिफाइड है, तो ये सारे इंफॉर्मेशन आपको दिखेगा। तो इसमें एक कंप्यूटर साइंस का देख लेते हैं हम। तो कंप्यूटर साइंस में जनरल कितने लोग रजिस्टर्ड है, 66,040 स्टूडेंट्स, और कितने लोग अपीयर्ड है 51,263, और कितने लोग क्वालिफाइड है 9,823। सिमिलरली जनरल EWS के लिए भी दिया है, OBS के लिए भी दिया है, SC ST। और इससे क्या आपको इंफॉर्मेशन मिलेगा, तो अगर आपको रिजर्वेशन है, ओपन है और कोई भी हो, तो अगर कहीं पर भी अप्लाई किया तो आपको मिनिमम इंफॉर्मेशन मिलेगा मेरा कैटेगरी में कितने स्टूडेंट्स हैं। अगर कोई भी यार समझ में नहीं आ रहा है SC ST लोग कितने लोग हैं टोटल क्वालिफाइड, यहाँ से लेट से CS, तो अगर देखा है ST 672 qualified है, 672 क्वालिफाइड है, तो आपको ये एक आइडिया मिल जाएगा यार मेरा रैंक अगर 1000 है, मेरे सामने यार लगभग कितने लोग हो सकता, 100, 50, 10, 20, तो लगभग एक्सपेक्ट करके आप अप्लाई कर सकते होंगे। तो ये आप बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन है जो इससे आप तो आई एडमिशन्स में भी थोड़ा हेल्प होंगे। और इसके साथ और भी इंफॉर्मेशन दिया है, वो भी हम देखेंगे। 8 पेजेस में इंफॉर्मेशन दिया है और 9th page में यहाँ देख सकते हैं आप, हर टेस्ट पेपर के अंदर मैक्स मार्क्स और मिनिमम मार्क्स भी दिया है और स्कोर भी दिया है, मैक्सिमम स्कोर मिनिमम स्कोर भी दिया है। तो अगर कंप्यूटर साइंस देखा है तो मैक्सिमम मार्क्स 90 है और मिनिमम मार्क्स -13.33। क्यों यार, टोटल 100 मार्क्स तो होता है और माइनस कैसे हो गया, राइट, नेगेटिव मार्किंग की वजह से ये माइनस भी जा सकता है, ठीक है। तो इसलिए आपको इस पेपर बहुत अच्छा से आपको मेहनत करना होगा पेपर लिखने में। इसलिए बहुत लोग जैसे 1-2 साल 3 साल कोचिंग भी लेते हैं, बट कॉलेज के साथ साथ भी कर सकते हैं इसको अच्छा से मैनेज करके। और डेटा साइंस का भी देखा यार, ये भी 90 मार्क्स है मैक्सिमम, इनका भी स्कोर मैक्सिमम 1000 है। तो ये CS का और DA का आप देख सकते हैं 90 मार्क्स मिला है वो 1000 स्कोर के, राइट, आउट ऑफ 1000 1000 स्कोर मिला है उनको। और इनका मिनिमम मार्क्स जो है -9.33, राइट। आप देख सकते होंगे हर ब्रांच का दिया, हर पेपर का दिया है, तो हर पेपर में, और इसमें सबसे टॉप जो है तो 90 मार्क्स CS में मिला है। और लगभग पास पास में देख सकते हैं बायोटेक्नोलॉजी 83, सिविल इंजीनियरिंग 87, और 87 के पास और कोई है तो 84 मैकेनिकल भी है। तो मैकेनिकल, सिविल, कंप्यूटर साइंस में और स्टैटिस्टिक्स भी 90 के पास 89.67। तो ये थोड़ा इन्फॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ से आपको नेक्स्ट ईयर के लिए भी यार 90 आसपास में आया तो आप टॉपर बन सकते हैं। तो ये भी एक अच्छी इन्फॉर्मेशन है टॉपर बनने वाला उन लोग के लिए।
और सारे पेपर्स का इंफॉर्मेशन यहाँ दिया है। और ये टोटल 10 पेजेस का इंफॉर्मेशन है। और 11th page में दिया है paper wise range of marks for appeared candidates. तो आप देख सकते होंगे इसमें यार रेंज भी दिया है, तो लेस देन 0 कितने लोग हैं और 0 इंक्लूडिंग एंड 10 से बिलो कितने लोग हैं और इंक्लूडिंग 10, 10 से बिलो कितने लोग हैं, और यहाँ तक दिया है इंक्लूडिंग 90 एंड 100 से बिलो, राइट। तो आप देख सकते हैं 90 तो दो ही लोग को आया है, CS and DA तो एक एक है। तो और देख सकते हैं आप CS के अंदर 80 to 90 कितने लोग हैं, तो 29 है। तो अगर आपकी मार्क्स जो है, तो आपकी मार्क्स जो है suppose your marks is let's say 85, तो 85 मतलब आप इस रेंज में होंगे, आपके साथ टोटल 29 कैंडिडेट्स है तो आपकी रेंज में, राइट। तो अगर कहीं पर भी अप्लाई किया आपको IISc मिलेगा नहीं मिलेगा, IIT Bombay मिलेगा नहीं मिलेगा, थोड़ा आपको अवेयरनेस मिल सकता है आपकी रेंज में कितने स्टूडेंट्स हैं। ऑफकोर्स उसमें रिजर्वेशन लोग को और कम मार्क्स में भी मिल सकता है, बट ओपन कैटेगरी में आप कॉम्पिटेट करने के लिए बहुत मदद होगा। तो आपकी मार्क्स लेट से 60 to 70 के बीच में है, देखो बहुत लोग हैं 686, तो यहीं पर आपको लगभग आपको CS के अंदर 800 900 के आसपास में है, तो एबो 60, तो 900 लोग है ऑलमोस्ट एबो 60 मार्क्स में। तो आपकी मार्क्स एबो 60 है तो you can compete for the IITs। अगर थोड़ा भी 60 मार्क्स को बिला आया तो अगर रिजर्वेशन है तो थोड़ा फायदा मिल सकता है, तो उसकी वजह से आप IITs में अप्लाई कर सकते हैं। तो यार एबो 50 देखा है, लगभग यहाँ 1700 है और ऑलरेडी 900 है, तो आपको 2600 लोग मिलेगा यहाँ से एबो 50। तो ये इंफॉर्मेशन आपको NITs जब अप्लाई कर रहा है, IITs apply कर रहा है, तो उस समय में आपको ये थोड़ा इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिलेगा। और DA में भी है, DA में क्या है इंफॉर्मेशन, देखो एबो 80 टोटल 5 है इंक्लूडिंग 90 मार्क्स वाला, और एबो 70 तो लगभग आपको 78 लोग हैं। तो आप ये काउंटिंग के साथ आपके मार्क्स के अकॉर्डिंगली कितने लोग हैं आपके सामने और कितने सीट्स है वहाँ पर ओपन में कितने हैं और रिजर्वेशन में कितने में आप कंपेयर कर सकते हैं। तो ये एक इन्फॉर्मेशन है आपको, ये जब IIT MTech और NIT MTech admissions के समय में थोड़ा नेक्स्ट राउंड्स के लिए जब इंतजार करना है तो you this information can be useful for you. बाकी सारे ब्रांचेस के लिए भी सेम इंफॉर्मेशन दिया है। और इसके बाद आपको पेज नंबर 13 में paper wise range of score for appeared candidates, score wise भी दिया है। पहले तो मार्क्स वाइज दिया है, अगर आपको स्कोर वाइज भी देखना है तो कितने लोग हैं स्कोर के अकॉर्डिंगली भी सेम कंपेयर कर सकते हैं। अगर CS में देखा है तो लेस देन 0 स्कोर कितने लोग हैं 891, तो 0 to 100 score में कितने लोग हैं 22,175। ठीक है, ये क्वालिफाइड लिखा है क्या, अपीयर्ड लिखा है, क्वालिफाइड के नहीं बताया कितने लोग अपीयर्ड। तो क्वालिफाइड आपको स्कोर तो अलग अलग होता है, राइट। तो ये ध्यान से देखना, ये क्वालिफाइड की नहीं अपीयर्ड की है, ठीक है।
ये इंफॉर्मेशन हो गया। और इसके बाद तो मार्क्स का रेंज के लिए भी स्टूडेंट नंबर ऑफ कैंडिडेट्स दिया है और स्कोर की वाइज भी दिया है, paper wise range of marks for qualified candidates. तो ये मार्क्स जो है क्वालिफाइड के लिए, तो क्वालिफाइड देखो 11 to 20 से स्टार्ट किया, क्यों लेस देन 0 तो नहीं होता क्वालिफाइड। तो ये देख सकते हैं आप, तो अबव इंक्लूडिंग 11 से क्वालिफाइड तो काउंट किया है, कुछ कुछ पेपर्स में है तो इवन 11 to 20 marks के बीच में भी कुछ लोग को क्वालिफाई किया है। तो देखो CS में 11 to 20 marks में कितने लोग हैं, 528 है। जैसे आप देखो यार 80 to 90 है, तो ऑलरेडी देखा होगा आप, यहाँ पर 31 है टोटल, कितना 31 है। तो ये क्वालिफाइड कैंडिडेट्स है। आप एक बार चेक कर लीजिए अच्छा से डेटा। तो ये इंफॉर्मेशन दिया है जो as per the ISC statistics, ये पूरा इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा, क्वालिफाइड, अपीयर्ड या स्कोर, ये out of 100 paper wise, category wise for qualified candidates. ये क्या देखा पेपर एंड इसमें क्या खास बात है, तो इसमें कैटेगरी वाइज दिया है। इससे पहले क्या दिया है, टोटल कैंडिडेट दिया है। इससे आपको बहुत फायदा होंगे। अगर आपकी आईआईटी में जो भी आईआईटी अप्लाई किया उसमें ओबीसी लेट से 10 सीट्स है और 5 सीट्स है, 5 सीट्स के अंदर आपकी रैंक के पास कितने लोग हैं इन जनरल, तो ये भी आप देख सकते होंगे, उसके अकॉर्डिंगली गेस कर सकते हैं। तो मैं CS का दिखाता हूँ डेटा क्या है, इसके अंदर कैसे कैसे आप देख सकते होंगे। सिविल है और PH chemical CS, ठीक है। और CS में देखो यार, यहाँ देख लेते हैं हम एबो 50 यहाँ पर देख लेना, जनरल 990 50 to 60 है एंड 60 to 70 412, 70 to 80 133। तो अगर आप IITs में अप्लाई कर रहे हैं तो याद रख लेना यहाँ पर above 60 already so much competition is there. तो बाकी सब में तो थोड़ा कंपटीशन कम है, बट जनरल लोग के लिए अगर आपकी मार्क्स एबो 60 है तो already it's a very difficult to get into IITs directly, right, qualify, right. ये बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिल सकता है कंप्यूटर साइंस लोग के लिए। और ओबीसी में देखो, यहाँ भी ओबीसी में 174 50 to 70 और 452 50 to 60, तो मतलब so much of competition above 50 marks इस बार CS। तो इसलिए कुछ लोग को 50 to 60 marks मिला है बट आईआईटी में नहीं मिल रहा है, तो ये रीजन हो सकता है। यह बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, तो जिसको एबो 60 आया तो इधर उधर मिल गया एडमिशन, बट जैसे 55, 56, 57 ये जो मार्क्स आया है तो उन लोग और राउंड्स के लिए इंतजार कर रहे हैं कि इन लोग के लिए के ऊपर डिपेंड होता है ये सारे एडमिशन ले रहा है नहीं ले रहा है, ठीक है। तो ये है इंफॉर्मेशन। एबो 70 आया तो मैक्सिमम उनको एडमिशन मिला होगा और कुछ लोग नेक्स्ट राउंड्स के लिए वेट कर रहे हैं, but above 60 is really you need to wait for further rounds to get the good college.
SC ST में बहुत कम लोग हैं, आप देख सकते हैं एबो 60 लगभग कितने लोग हैं, 3 + 9 12 है, और ST में 2 + 2 4 है। तो ये बहुत कम लोग हैं, इसलिए आपको एबो 60 मार्क्स आया टॉप इंस्टीट्यूट में जा सकते हैं आप, टॉप 2 इंस्टीट्यूट में जा सकते हैं, ठीक है। एबो 50 आया तो आपको लगभग टॉप 7 में मिल सकता है, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन आप एक बार देख के अप्लाई भी कर सकते हैं, कहाँ अप्लाई करना है, ठीक है। और ये सारे ब्रांचेस के लिए भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, इस इंफॉर्मेशन को अवेलेबल यूज कर लेना। एक्सपेक्ट कर सकते हैं आपकी कॉलेज प्रायोरिटी क्या होना चाहिए, ठीक है। और इसके बाद तो पूरा 23 पेज तक ये इंफॉर्मेशन है और ये 24th page है, ठीक है। बहुत सारे पेपर्स है, राइट। तो ये इंफॉर्मेशन आपको ये लगभग ईच पेपर के लिए 5 रोज फिल किया है, तो 5 रोज में 6 रो टोटल के लिए यूज किया है इसमें। 27 पेजेस, 28 और ये है paper wise and category wise range of marks for qualified candidates. तो ये है paper wise and category wise, ये पेपर है और कैटेगरी वाइज भी दिया है और रेंज ऑफ मार्क्स। तो ये स्कोर दिख रहा है ना 0 to 100, ये रेंज ऑफ ये स्कोर है, ठीक है। ये स्कोर दिया है तो ये देख लेना, ये 300 to 400 score, तो ये रेंज ऑफ स्कोर है, ठीक है, फॉर क्वालिफाइड कैंडिडेट्स। ये मार्क्स लिखा है बट स्कोर की है ये इंफॉर्मेशन। तो आप ये भी देख सकते हैं आपके स्कोर में कितने लोग हैं as per the given data. तो यहाँ पर आपको के नीचे और CS यहाँ देख सकते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये है तो यहाँ तो 800 to 900 यहाँ 151 जनरल है और 30 है। तो ये सारे आपको इंफॉर्मेशन दिया है, तो ये भी आप देख सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा ये बहुत सारे पेपर्स है, ये पूरा इंफॉर्मेशन इसी का होता है। तो अगर आपको ये स्कोर की और मार्क्स की थोड़ा भी मदद हुआ तो यूज़ कर लेना। CCMT जब फिल कर रहा है तो रिजर्वेशन कुछ है तो definitely this will help you to apply for the IITs and NITs, ठीक है। और अगले साल जो अप्लाई कर रहा है तो उनके लिए भी थोड़ा इन्फॉर्मेशन मिलेगा और आपकी कैटेगरी में कितने लोग हैं, आपको कितने मार्क्स लाना है और कहाँ पर एडमिशन मिल सकता है आपकी स्कोर के ऊपर, तो ये टारगेट करने के लिए थोड़ा मदद हो सकता है, राइट। रिजर्वेशन में कितने मार्क्स लाएंगे तो आपको एडमिशन मिल सकता है कि आपके सामने टॉप 100 में कितने लोग आपकी रिजर्वेशन में है, तो ये देख सकते हैं। और starting and ending ranks of qualified candidates, तो ये क्वालिफाई होने के लिए कितने रैंक्स होना चाहिए स्टार्टिंग एंड एंडिंग, ठीक है। ये आपको यार स्कोर वाइज भी दिया है, हर स्कोर में स्टार्टिंग एंड एंडिंग रैंक कितना दिया है, ये भी थोड़ा अच्छा इन्फॉर्मेशन है। देखो स्कोर 900 to 1000 में कितने रैंक्स है वो भी देख सकते हैं आप। देखो एरोस्पेस में रैंक 1 से रैंक 4 है, और कंप्यूटर साइंस में देखा है आप रैंक 1 से रैंक 45 तक above 900 including 900 score, above 900 above और इक्वल 900 में 37 रैंक्स है। तो ये अच्छी इन्फॉर्मेशन है कितने लोग हैं 900 to 1000 ranks में। तो 800 to 900 में ये भी देख सकते हैं स्टार्टिंग एंड एंडिंग रैंक, तो 39 से स्टार्ट हुआ है 213 तक है, less than 900 score, less than 900 score तो आपको 213 रैंक तक है। 39 स्टार्टिंग रैंक है and 213 that is the last rank, तो 800 स्कोर हो सकता है आसपास में। ये अच्छी इंफॉर्मेशन है और ये जो स्कोर है आपको मदद करेगा रैंक्स को देखने के लिए और आपको रैंक्स की अकॉर्डिंगली भी कंपेयर कर सकते हैं ये सारे डेटा लेकर। और gender wise counts of registered appeared qualified candidates, ये जेंडर वाइज से आपको समझ में आता है यार how many candidates applied in male category and female category, तो एंड अदर्स भी है वहाँ पे अप्लाई किया है। तो आप CS में देखा है तो कितने लोग अपीयर हुआ 80,000 लगभग एंड अपीयर्ड और क्वालिफाइड 17,000। और फीमेल कैटेगरी में 43,000 अपीयर किया है और लगभग 4,000 लोग क्वालिफाई हुआ है। तो ये इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा। तो इससे जस्ट आपको स्टैटिस्टिक्स है कि ये फ्यूचर में थोड़ा कंपेयर करने के लिए मदद हो सकता है, राइट। अकॉर्डिंगली आपकी पेपर में कितने लोग अप्लाई कर रहे हैं, आपको कितने रैंक मिलना चाहिए, कितने स्कोर मिलना चाहिए, कितने मार्क्स मिलना चाहिए, ये थोड़ा इंफॉर्मेशन है। तो हमेशा मार्क्स एंड स्कोर रैंक थोड़ा रिलेटिविटी होता है, तो अकॉर्डिंगली आप चेक कर सकते हैं। ये हो गया डेटा सारे पेपर्स के लिए। ये है टोटल 47 का पेजेस की। तो ये डेटा जो है इस बार रिलीज किया है, इसमें आपको दिखेगा मेन जो ब्रांचेस में कंप्यूटर साइंस में 1,50,000 लगभग लोग अप्लाई किया है। इसका मतलब आजकल तो जो रिसेशन की वजह से और बाकी ब्रांचेस का भी तो कंप्यूटर साइंस में ये अप्लाई कर रहा है। तो क्यों ये कंप्यूटर साइंस में बहुत लोग लिख रहा है, the reason ये हो सकता है अपॉर्चुनिटीज बहुत ज़्यादा है CS से कंपेरेटिवली एनी अदर। और कहीं पर भी देखा है तो पैकेजेस इधर ज़्यादा मिल रहा है उधर ज़्यादा मिल रहा है due to the computer science specialization. तो कंप्यूटर स्पेशलाइजेशन में the packages may start from the 7 lakhs, I can go for the 2 crores around. तो एवरेज पैकेज जो होता है आईआईटीज के अंदर कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट्स के लिए, अदर बीटेक और एमटेक दोनों के लिए, तो ये होता है एवरेज 20 to 30 lakhs बीच में होता है। बहुत सारे आईआईटीज में, इवन इन एनआईटीज भी नियरली 20 लैक्स के आसपास में होता है। इवन ट्रिपल आईटीज में भी ये कंप्यूटर साइंस की ब्रांच में तो पैकेज जो है तो बहुत हाई होता है कंपेरेटिवली। इसलिए बीटेक में जो भी ब्रांच किया है एमटेक के लिए सीएस में बहुत लोग अप्लाई करते हैं कि अगर एमटेक सीएस आया बहुत अच्छी पैकेज लेके you can take the or she can take the admission into IITs and then get the good package. Like I said, तो 20-30 lakhs का package is a very good package after studies. इसलिए आपको यार gate लिखना है तो कंप्यूटर साइंस आप सेकंड पेपर चूज कर सकते हैं if you are from other branch, and in case if you have more time to prepare for the second paper you can, but अगर आप computer science primary paper choose करना you can choose for that and you can prepare, because बहुत सारे लोग हैं तो non CS students can also apply for computer science and crack the exam. We have seen a lot of students we have cracked, but you need to do a proper hard work and choose the good resources for achieving this. And thank you for watching this session. Jai Hind. Bye bye.